राधे राधे, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि बढ़िया होंगे। त्योहार चल रहे हैं और हर घर में मिठाई बनती है, खीर बनती है। आज मैं आपके साथ बहुत टेस्टी साबूदाना पायसम की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही शानदार फ्लेवर आता है इसका। एक बार बनाकर ना बार बार खाएँगे, खासकर बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और इसमें कुछ भी नहीं डालना है आपने, सिर्फ़ घर के दूध से बनेगा। चलिए शुरू करते हैं रेसिपी बनाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर कर सकते हैं। नहीं पसंद आए तो डिसलाइक कर सकते हैं। सबसे पहले किसी पैन में हम एक चम्मच घी डालेंगे, क्योंकि हम पायसम बना रहे हैं तो थोड़ा सा इसमें हमें परिवर्तन लाना होगा, जिसके लिए हम ड्राई फ्रूट्स को घी में भूनकर तैयार करेंगे। तो इसमें काजू का फ्लेवर सबसे अच्छा आता है। तो जो पायसम होता है, वैसे तो वो गुड़ से बनता है तो मैं इसमें चीनी डालूँगी, आप चाहे तो गुड़ भी डाल सकते हैं। सारे ड्राई फ्रूट्स को धीमी धीमी आँच पर रोस्ट कर लेंगे और थोड़ा सा किशमिश भी डाल देंगे। किशमिश उस स्टेज पे डालना है आपको जब सारे ड्राई फ्रूट्स भुन जाए, नहीं तो किशमिश जल जाएगा। और किशमिश घी में डालते ही गुब्बारे की तरह फूल जाएगा, तब आप इन्हें बाहर निकाल लें। उसके बाद हमने डाला इसमें साबूदाना। आप जिस मात्रा में बनाना चाहते हैं उसी मात्रा में भीगा हुआ साबूदाना डालेंगे। तो साबूदाना को एक घंटे पहले भिगोना है आपको। एक कटोरी साबूदाना में एक कटोरी पानी डालकर भिगो दें। उसके बाद खिला खिला साबूदाना आपको इस्तेमाल करना है। तो साबूदाना भी मैंने थोड़ा सा घी में भूना, उसके बाद दूध डाला और केसर डाला। केसर डालना ऑप्शनल है। फिर इलायची का पाउडर डाला और अब हम लगातार इसे छः से सात minute medium to high flame, sorry, low to medium flame पर पकाएँगे। हाई फ्लेम नहीं करना है, लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे ताकि ये क्रीमी बने, टेस्टी बने। तो साबूदाना में क्या होता है, स्टार्च होता है, जिसकी वजह से ये जो क्री, जो हमारा पायसम है वो क्रीमी टेक्सचर का बनेगा, थोड़ा सा गाढ़ा बनेगा, बड़ा स्वाद लगता है ये। जब सात से आठ मिनट हो जाए इसे पकाते हुए, जो ये साबूदाना है ये ना बिल्कुल मोती की तरह दिखने लगेगा आपको, एकदम ट्रांसलूसेंट हो जाएगा। इट मीन्स ये अच्छा पक गया है। तब आप इसमें अपने स्वाद के हिसाब से चीनी डालें और चीनी घुलने तक इसे दो मिनट के लिए और पका लें। फिर ये जो फ्राइड ड्राई फ्रूट्स हमने रखे थे ये इसमें डालें और लगातार इसे चलाएँ और बस उसके बाद इलायची का पाउडर डालकर इसे सर्व करिएगा। ये देखिए कितना क्रीमी टेस्टी पायसम हमारा बनकर तैयार है। इसमें जो काजू भूनकर हमने डाले हैं ना, इनका स्वाद बहुत शानदार आता है। आप इस तरीके से एक बार बनाना। मैंने इसमें चीनी डाला है, आप गुड़ डाल सकते हैं और भी स्वादिष्ट बनेगा ये। पर चूँकि मेरे बच्चों को गुड़ का फ्लेवर पसंद नहीं है तो मैंने नहीं डाला है। आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं। तो बस ट्राई करिएगा ये रेसिपी, फटाफट बन गई, बिल्कुल भी समय नहीं लगा। और घर में कोई भी दूध अगर आपके आता है, गाय का, भैंस का, उससे आप इसे बना सकते हैं। और गार्निशिंग के लिए इस तरीके से ऊपर से फ्राइड ड्राई फ्रूट्स हम इसके ऊपर थोड़ा सा डालेंगे, लुक बहुत अच्छा आता है। आप इसमें थोड़े से गुलाब के पत्ते भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा केसर भी हम डालेंगे ताकि लुक में बहुत अच्छा लगे। तो हमारा पायसम तैयार है यहाँ पर।
यहाँ पर हमारी ये साबुदाने की खीर बनकर तैयार है, जो बहुत शानदार बनती है। आप इसे व्रत में खाएँ या जब भी आपको कुछ हेल्दी खाना हो तो आप इसे बनाएँ, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है ये। तो यहीं तक था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको साबुदाने की खीर की रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और आप मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर रेसिपी पसंद नहीं आती है तो ऑफकोर्स डिसलाइक कर सकते हैं, लेकिन कमाल की बहुत बनी है, इतनी क्रीमी, इतनी टेस्टी, बिना कुछ डाले बनाइएगा जरूर, बहुत पसंद आएगी आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।